Good morning children. Today we will learn English, English Reader book. Okay, first chapter, The Pets. Now start first chapter. Sita is on the bed. Ruby is on the cot. The sun is in the sky. ठीक है, आपको यहाँ इस पिक्चर में दिख रहा होगा Sita is on the bed. जो सीता है वो बेड पे सोई है। बेड आपको दिख रहा होगा, इस बेड पे सोई है, ऊपर, बेड के ऊपर, ऑन the bed, bed के ऊपर। Ruby is on the cot, Ruby सोई है खाट के ऊपर। किसके ऊपर? खाट के ऊपर, इसलिए on the bed, on the cot. तो ऑन द बेड और ऑन the coat आपको समझ में आया, किसी भी चीज़ के ऊपर कोई भी सामान हो या फिर कोई चीज़ हो, तो यहाँ पे यहाँ दिख रहा है जो पिक्चर में, वो आप देख सकते हैं ऑन the bed. तो ये जो सीता नाम की लड़की है वो बेड के ऊपर सोई है और जो रूबी नाम की लड़की है वो खाट के ऊपर सोई है। ठीक, उसी तरह हम यहाँ इस पिक्चर में देख सकते हैं टेबल के ऊपर क्या लगा हुआ है, गुलदस्ता है। ठीक है, गुलदस्ता हुआ, तो ये भी क्या है, इस टेबल के ऊपर है, तो on the, on the table होगा, इसलिए यहाँ पे ऑन का हम यूज भी सीखेंगे साथ साथ में रीडिंग के। फिर the sun is in the sky, ये यहाँ पे आपके एक फिगर दिख रहा होगा पोस्टर, उस पोस्टर में जो सन है वो क्या हो रहा है, स्काई के इन, इन हो रहा है, अंदर जा रहा है। ठीक है, स्काई के अंदर डूब रहा है, जिसको हम बोलते हैं सूरज डूब रहा है, सन डूब रहा है, उस तरह से सनसेट हो रहा है। तो ये है द आगे Tommy has a bat, Tommy के पास एक बैट है। Kitty has a ball, Kitty के पास एक बॉल है। टॉमी एंड किट्टी प्ले, यहाँ पे टॉमी कौन है और किट्टी कौन है? टॉमी है यहाँ डॉग और किट्टी कौन है? किट्टी है यहाँ बिल्ली। तो ये दोनों क्या कर रहे हैं, ये दोनों, एक के पास बैट है, एक के पास बॉल है, ये दोनों खेल रहे हैं। ठीक है, इस पिक्चर में देख रहे हैं आप लोग टॉमी और, आ, किट्टी दोनों खेल रहे हैं। Bang, the ball hits the vase, Sita and Ruby jump. जब बॉल से किक मारा, जब बॉल से उसने मारा, हिट किया बॉल को, तो क्या हुआ, वेस, जो वेस था, फ्लावर पॉट दिख रहा है आप लोग पिक्चर में, वो फ्लावर पॉट टेबल के ऊपर रखा हुआ था, वो टूट गया। Sita and Ruby jump, Sita और रूबी क्या किए, जंप कर दिए। बेड के ऊपर दोनों सोए थे, दोनों ने जंप किया। Look, Kitty is under the mat, Kitty कहाँ चला गया, मैट के अंडर, मैट के नीचे। और Tommy is under the bed, और टॉमी कहाँ चला गया, बेड के अंदर, नीचे। तो आप लोग को यहाँ समझ में आया होगा कि इस रीडिंग के साथ, इस चैप्टर के साथ में ऑन, इन, ओके, अंडर, ऑन, इन, अंडर का यूज़ दिया गया। ऑन मतलब ऊपर, इन मतलब अंदर और अंडर मतलब किसी भी चीज़ के नीचे, बैक साइड में, अंदर साइड में, तो ये हो गया नीचे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये तीन प्रीपोजिशन क्लास वन के लिए फर्स्ट चैप्टर में बताया गया है। अब आप एक पिक्चर देख सकते हैं, एक घर बना हुआ है, एक हाउस है, उसके ऊपर एक कैट है, तो वो कैट क्या है, उसके ऊपर है, इसलिए ऑन। उसी तरह से एक और घर बना हुआ है, उसमें जो कैट है वो इन में है, तो ये इन। अब देखिए ये क्या है, ऑन द टेबल, ठीक है। नेक्स्ट अब देखते हैं वेयर आर द क्लोथेस। अब ये क्लोथेस कहाँ रखा हुआ है पूछ रहे हैं, तो the clothes are in the wardrobe. Wardrobe में ये क्लोथेस रखे हुए हैं, अंदर है इसलिए इन द। नेक्स्ट है where is the lamp. Lamp कहाँ रखा हुआ है देख लीजिए, the lamp is on the table. Lamp कहाँ रखा हुआ है, टेबल के ऊपर, और ये इन। नेक्स्ट है the vase is on the table, cat on the table. अब ये वाली एक्सरसाइज आपको खुद टिक लगानी है, तो ऑन और इन आपको समझ में आया तो टिक लगाइए।